Hello everyone, welcome to Beat The Street. तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले IRFC के आईपीओ के बारे में। जी हाँ, IRFC का आईपीओ चालू हो चुका है। इस वीडियो में हम आपको एज ऑफ नाउ जो सब्सक्रिप्शन स्टेटस है उसके बारे में बताएंगे, एंकर इन्वेस्टर्स जो बड़े लोग इन्वेस्टर्स हैं जो कल लिस्ट निकली है उसके बारे में बताएंगे, कंपनी क्रेडिट रेटिंग क्या है और कंपनी का यहाँ पे, अ, क्रेडिट रेटिंग क्या है, और उसके अलावा हम बात करेंगे उनके वैल्यूएशंस की और आपकी क्या राय होनी चाहिए, और उसके अलावा भी ये सब चीज़ें के बारे में बात करेंगे। चलिए हम सबसे पहले जान लेते हैं अभी जो सब्सक्रिप्शन स्टेटस है वो क्या है। देखिए, आप दो जगह सब्सक्रिप्शन स्टेटस देख सकते हैं, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। तो अगर हम क्यूआईबी की बात करते हैं जो कि पहले बीएसई पे देखेंगे तो लगभग अभी जो बिड्स आई है वो ज़ीरो से भी कम की है, मतलब फुल्ली सब्सक्राइब होना बाकी है। केवल 17,250 शेयर के लिए बिड आई है। अगर हम नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की बात करते हैं तो करीबन zero point zero three seven seven percent यहाँ पे सब्सक्रिप्शन हुआ है। रिटेल इन्वेस्टर्स की बात करें तो 0.32%, अ, अ, यहाँ पे सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। एम्प्लॉय जो कि IRFC के एम्प्लॉयज़ होते हैं उन्हें भी यहाँ पे सब्सक्रिप्शन में अप्लाई करने का मौका है कुछ डिस्काउंट पे। तो जो उन लोग ने अप्लाई किया लगभग आप देखेंगे तो 2 गुना सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग। तो एम्प्लॉयज़ का इस कंपनी पे काफ़ी बिलीफ है, मतलब आप समझ सकते हैं इसमें कितना पोटेंशियल है। तो ओवरऑल अगर आप बात करें बीएसई पे 0.17% यहाँ पे सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। अब हम बात करते हैं एनएसई पे। अगर एनएसई पे देखेंगे तो क्यूआईबी पे के लिए कोई भी बिड नहीं है। और अगर हम नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की बात करें तो 0.01% यहाँ पे सब्सक्राइब हुआ है। और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स यहाँ पे जो हुए हैं वो करीबन जो बिड्स आई है 34,20,000 की आई है। रिटेल इन्वेस्टर्स का अगर आप पोर्शन देखते हैं तो करीबन आधा सब्सक्राइब हो चुका है 0.49। और वहाँ पे अगर एम्प्लॉयज़ की बात करें तो 0.59 यहाँ पे सब्सक्राइब हुआ है। तो ओवरऑल आप देखेंगे तो एम्प्लॉय वालों ने सबसे ज़्यादा यहाँ पे सब्सक्राइब दिखाया है। और अगर रिटेल इन्वेस्टर्स की बात करें तो 0.49 और 0.32 करीबन काफ़ी अच्छा यहाँ पे सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। इन दोनों का मिला के आपका टोटल सब्सक्रिप्शन बनता है। तो ये बात हो गई हमारी कंपनी के as of now subscription status की। इसके बाद हम बात करते हैं कंपनी की क्रेडिट रेटिंग की। देखिए, IRFC एक एनबीएफसी कंपनी है, उसे बहुत सारा लोन उठाना पड़ता है क्योंकि वो लोन लेके ही यहाँ पे, यहाँ पे इंडियन रेलवेज़ के लिए काम करती है और भारत सरकार के लिए काम करती है। तो उसे जितना भी लोन चाहिएगा, या तो वो खुद की फंडिंग होगी और या फिर जो भी लोन लेती है तो उसके लिए क्रेडिट रेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको हर बार बताता आ रहा हूँ, जिन जिन की क्रेडिट रेटिंग अच्छी होती है उनको लोन बहुत सस्ते में मिलता है। मान लीजिए अगर किसी क्रेडिट रेटिंग ख़राब है तो उसकी लोन की दर होगी कम से कम 10 से 12%। वहीं पर अगर किसी की लोन की दर क-, अ, कम होगी, मतलब उसकी क्रेडिट रेटिंग अच्छी है, तो यहाँ पे जो क्रेडिट रेटिंग की जो एजेंसीज है उनकी रेटिंग के बारे में बात करते हैं। क्रिसिल ने जो रेटिंग दी है वो क्रिसिल ट्रिपल ए और क्रिसिल ए वन प्लस की रेटिंग दी है।
इकरा की जो रेटिंग है, ICRA triple A, ICRA A one plus की है। केयर ने जो रेटिंग दी है, Care triple A, Care A one plus दी है। मूडीज ने B A A three negative, Standard Poor ने ट्रिपल बी नेगेटिव दी है स्टेबल के साथ आउटलुक। फिच की जो रेटिंग है बी बी नेगेटिव है और Japanese credit rating B B positive with stable outlook. देखिए अभी जो रेटिंग की बात करें तो लगभग काफ़ी अच्छी रेटिंग है, ठीक है। मैं मानता हूँ मूडीज़ और एस एन पी और फिच की जो रेटिंग्स है वो बी बी के करके आती है, तो ये ठीक है। अगर आप बात करें ओवरऑल जो कॉस्ट ऑफ फंड्स है वो इसी कारण कम है कंपनी का। कंपनी का जो कॉस्ट ऑफ फंडिंग है वो काफ़ी कम है और इसीलिए वो ज़्यादा पैसा बना सकती है, क्योंकि मेजर उनको इंटरेस्ट पे करना होता है और इंटरेस्ट तभी कम लगेगा जब यहाँ पे क्रेडिट रेटिंग अच्छी होंगी। तो हम इकरा और क्रिसिल और केयर की बात करें तो काफ़ी अच्छी क्रेडिट रेटिंग है। अब हम बात करते हैं एंकर इन्वेस्टर्स, किन किन बड़े लोगों ने इन्वेस्ट किया है। देखिए सबसे पहले आपका जानना बहुत ज़रूरी है, बहुत से लोगों को नहीं पता होगा, एंकर इन्वेस्टर्स को जब भी प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट मिलता है तो ऐसा नहीं है कि वो आपके जैसे लिस्टिंग डे के दिन बेच पाएंगे। एंकर इन्वेस्टर्स के जो शेयर होते हैं वो 30 दिन के लिए यहाँ पे लॉक इन पीरियड में रहते हैं, यानी लिस्टिंग होने के एक महीने बाद ही वो बेच पाएंगे। तो आप ज़रूर देखेंगे कि कभी भी कोई स्टॉक लिस्ट होता है तो उसके तीस, 30 दिन बाद उसमें एक छोटी सी यहाँ पे करेक्शन देखने को मिलता है। ऐसा एस बी I card के केस में हुआ था जब यहाँ पे स्टॉक 5% गिरा था, क्योंकि वहाँ पे एंकर इन्वेस्टर्स उस दिन बेचते। ये लोग भी आपके जैसे ही हैं, आईपीओ में पैसा लगाते लेकिन थोड़ा ज़्यादा अमाउंट में लगाते। चलिए बात करते हैं, सबसे बड़ा जो यहाँ पे स्टेक खरीदा गया है वो एच डी एफ सी ने खरीदा है, जो H D F C equity fund करके है उसने खरीदा है, और उसके बल-, अलावा H D F C opportunities fund करके कुछ है उनने खरीदा है। फिर हम बात करते हैं एक H D F C dividend yield fund है, उसमें यहाँ पे स्टेक खरीदा गया है। वहीं पे Nippon tax saver fund, Nippon small cap fund, Nippon value fund, Nippon banking fund, Nippon India vision fund, इन सभी में स्टेक खरीदा है। और आप यहाँ पे परसेंटेज देख सकते हैं, लगभग सबका काफ़ी अच्छा स्टेक है। अगर आप देखते हैं कि निप्पॉन ने जो स्टेक खरीदा है टैक्स सेवर फंड के लिए करीबन 9% यहाँ पे, अ, ओवरऑल पोर्शन को सब्सक्राइब किया है। और अगर हम शेयर की बात करते हैं तो करीबन काफ़ी अच्छे शेयर खरीदे उन लोग ने, अ, जैसा कि चार सौ अस्सी करोड़, अ, अ, चार करोड़ अस्सी लाख पिचहत्तर हज़ार करीबन शेयर खरीदे। तो इस तरीके से आप देख सकते हो ओवरऑल सब्सक्रिप्शन किसने कितना सब्सक्राइब किया है। इन्वेस्को म्यूचुअल फंड ने भी काफ़ी सब्सक्रिप्शन लिया है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट मैं बताऊंगा आपको गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर, जो कि जी आई सी इन्वेस्टमेंट करके आप सुनते हैं, उसने करीबन नौ करोड़, अ, बा-, पाँच लाख ते-, तेईस हज़ार शेयर के यहाँ पे बिड लगाई है और ओवरऑल सब्सक्रिप्शन का उसका जो, अ, स-, पोर्शन है वो 17% है। तो अगर आप देखेंगे इन्वेस्को म्यूचुअल फंड ने भी काफ़ी फंड से यहाँ पे परचेजिंग करी है, जैसे कि करीबन उनके प-, प-, 10-12 फंड्स हो चुके हैं। Contra fund, growth fund, tax plan fund, dynamic equity, mid cap, mid cap and small cap fund, PSU equity fund, banking fund, उसके अलावा यहाँ पे इक्विटी एंड बॉन्ड फंड है, एक लीडर्स फंड है, बिजनेस लीडर्स फंड है, इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है, उसके अलावा अगर हम बात करें इक्विटी सेविंग्स फंड है। फिर एक है मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ सिंगापुर, यानी सिंगापुर की एक और गवर्नमेंट की कंपनी है जो कि जिसका नाम है मॉनेटरी अथॉरिटी।
तो उसने भी पैसा लगाया है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं S B I N P S trust, यहाँ यहाँ पे जो एस बी I की एक स्कीम है पेंशन फंड स्कीम, उसने भी पैसा लगाया है। और पेंशन फंड में आप ध्यान रखिए, कोई भी ऐसे शेयर्स पे पैसा नहीं लगाया जाता जिनमें बहुत वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी या बहुत ही ज़्यादा वो रिस्की इन्वेस्टमेंट होंगे। पेंशन फंड में वो लोग पैसा लगाते हैं जिनमें डिसेंट गेन्स मिले और जिनकी वॉल्यूशंस अच्छी होती है और जिनमें रिस्क टू डाउन साइड काफ़ी कम होती है। तो आप समझ सकते हैं अगर पेंशन फंड वाला पैसा लगा रहा है तो आप भी लगा सकते हैं। पेंशन फंड एक तरीके के बहुत नॉमिनल पैसा लगाया जाता है, उनमें ज़्यादा आप ट्रेडिंग नहीं देखेंगे। तो ये आपको इससे मैं समझाना चाह रहा हूँ कि IRFC का जो आईपीओ है और जो शेयर है वो आपको एक खतरनाक गेन नहीं देगा लिस्टिंग्स पे, मैं ये मानता हूँ, क्योंकि अगर आप जीएमपी देखेंगे तो दो रुपये का जीएमपी है, लेकिन आपको लॉन्ग टर्म के लिए पैसा बना के देगा। और वो कैसे देगा हम आपको इस वीडियो के अंत में बताएंगे। उसके बारे में सबसे पहले बीएनपी आर्बिट्राज फंड है, उसने पैसा लगाया। कुवैत इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी जो कि है उसने भी काफ़ी अच्छा पैसा लगाया। Goldman Sachs, Tata AIG, Rising India Focus Fund और आदित्य बिरला इंश्योरेंस कंपनी, तो इन सभी लोगों ने पैसा लगाया। तो अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे जो एंकर इन्वेस्टर्स है वो काफ़ी ज़्यादा है। इंश्योरेंस कंपनी में ने लगाया है, पेन, पेंशन फंड्स ने लगाया है, म्यूचुअल फंड्स ने लगाया है, डेप्ट फंड में से जो बॉन्ड फंड होते हैं यानी जिसमें डायनामिक फंड्स होते हैं, लिक्विड फंड्स वगैरह हो गए, उन लोग ने भी पैसा लगाया है। और उसी के अलावा बाहर की गवर्नमेंट जैसे कुवैत है, सिंगापुर है, इन सब ने पैसा लगाया है। तो आप देखेंगे एंकर इन्वेस्टर्स काफ़ी अच्छे हैं, तो इससे आपको पता पड़ता है कि कंपनी में कितना दम है। अब बात करते हैं वैल्यूएशन की। देखिए जो वैल्यूएशन है वो कंपनी का बहुत ही कम है। अगर आप पी रेशो की बात करें ग्यारह रुपये, पी रेशो मतलब क्या हुआ, अगर कंपनी एक रुपये कमाती है तो आप उसका जो प, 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 एक रुपये कमाने के लिए यहाँ पे ग्यारह रुपये लग रहे हैं। मतलब पी रेशो ऐसा निकाला जाता है कि जो प्राइस होती है उसे डिवाइड किया जाता है ईपीएस से, तो ये ग्यारह गुना है। मतलब अगर आप, आप एक रुपये कंपनी अगर कमाती है तो आप ग्यारह गुना पैसा दे रहे हैं। तो आप ये समझ लीजिए कि पी रेशो काफ़ी अच्छा है। अगर आप मार्केट में बात करें बाकी सब एन बी एफ सीज़ की तो उनके पी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। बजाज फाइनेंस या फिर इन सब कंपनी, बजाज फिनसर्व, इनके बहुत हाई पीस होते हैं। अगर आप उनसे कंपेयर करने गए तो बहुत अलग है, लेकिन उनसे कंपेयर नहीं करना चाहिए। इनका बिजनेस मॉडल पूरा रेलवे की फंडिंग पे है और ये लोग रोलिंग स्टॉक और वैगन्स वगैरह खरीद के देते हैं, ये सब फंडिंग करते हैं, तो इनका बिजनेस थोड़ा अलग है, आप उनसे कंपेयर ना करें और उनकी वैल्यूएशंस भी अचीव नहीं होंगी, मैं मानता हूँ। लेकिन यहाँ पे जो आपको listing gain देखने को शायद नहीं मिले, क्योंकि जो जीएमपी है अगर आप देख रहे होंगे करीबन डेढ़ से दो रुपये चल रहा है और लॉन्ग टर्म के लिए ये बहुत अच्छा शेयर है, आपको listing gain देखने को नहीं मिल सकता है, क्योंकि क्या होगा जब इसकी लिस्टिंग होगी उसी के जस्ट बाद कुछ ही दिन बाद यहाँ पे बजट आने वाला है और बजट में यहाँ पे रेलवे बजट जो अगर उसमें कुछ भी ऊपर नीचे हुआ, मान लीजिए अगर रेलवे बजट में जो फंड एलोकेशन किया गया वो कम किया गया तो IRFC का भाव यहाँ पे टूट सकता है। तो बजट एक बहुत बड़ा की इवेंट है और उसमें रिस्क भी है, क्योंकि IRFC का एक्सपेंशन और IRFC की ग्रोथ सारी की सारी गवर्नमेंट पे डिपेंड करती है। गवर्नमेंट अगर फंड ही अलोकेट नहीं करेगी रेलवेज के लिए इस सत्र में तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। अभी फंड कम अलॉट करेगी या ज़्यादा करेगी उसके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे जब हमारा बजट स्पेशल वीडियो आएगा, क्योंकि अभी आप देखेंगे तो रेलवेज़ ने पिछले लगभग करीबन नौ महीने से कुछ खास काम नहीं किया है, बहुत लिमिटेड काम है। लेकिन यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि वैक्सीन आ चुकी है तो रेलवेज़ धीरे धीरे बढ़ेंगी, रोज़ नई नई ट्रेनें चालू हो रही हैं, तो यहाँ पे हो सकता है यहाँ पे डिमांड बढ़े, एक्सपेंशन बढ़े। लेकिन अभी भी यहाँ पे एक बहुत बड़ा इवेंट होगा, वो है बजट, तो वो यहाँ पे स्टॉक में थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी दे सकता है। लेकिन जैसा कि मैं हर बार बताता हूँ, कोई भी लॉन्ग टर्म शेयर खरीदने के लिए आप स्टैगर्ड बाइंग करें तो स्टैगर्ड बाइंग का पहला मौका है भैया, आप आईपीओ में लगाएं, अगर आपको मिल जाता है तो उसको रखें, और अगर आपको कोई listing gain होता है तो आप इसे बेच दीजिए। लेकिन ओवरऑल मेरी राय रहेगी, जो मैं खुद कर रहा हूँ, मैं आपको बता सकता हूँ कि इसे लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहिए, ये काफ़ी अच्छा पैसा बना के दे सकता है। ये IRCTC जैसा गेन नहीं देगा मैं मानता हूँ, लेकिन अगर आपने RVNL और बाकी सभी इरकॉन के देखे होंगे listing gain तो काफ़ी डिसेंट रहे और उनके रिटर्न भी काफ़ी डिसेंट रहे। तो उस लिहाज से आप देखेंगे तो ये लॉन्ग टर्म का शेयर है, इसमें listing gain होना थोड़ा मुश्किल है। मैंने आपको बता दिया बजट है, की इवेंट है, बाकी सारी जानकारी हमने दे दी है। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं ख़त्म होता है। उसके अलावा भी हम हर दिन यहाँ पे GMP और इसका सब्सक्रिप्शन स्टेटस अपडेट करते रहेंगे और लास्ट डे में वापस एक फाइनल ओपिनियन बताएंगे, क्योंकि हम लोग ने एक ट्रिक बताई थी कि जिसमें आप इसे कैसे, आप अगर कोई ख़राब IPO है और कैसे उससे बच सकते हैं। वो ट्रिक ऐसी है कि भैया आज आप अप्लाई कर दीजिए और यूपीआई मैंडेट आप चौथे दिन भरिए, क्योंकि यूपीआई मैंडेट जो भरने की डेट है वो आज जैसे अठारह तारीख है तो अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस तारीख को आपको यूपीआई मैंडेट भरना है करीबन चार पाँच बजे से पहले पहले। तो हमारे पास जब उन्नीस बीस तक का डेटा होगा, बीस को हमें पता पड़ जाएगा कितना सब्सक्रिप्शन स्टेटस है, कितना GMP है। उसके बाद हम डिसीजन लेंगे और अगर हमें लगता है इसमें लगाना चाहिए तो हम पैसा लगा के यूपीआई मैंडेट को अप्लाई अप्रूव कर देंगे, और अगर हमें लगता है कि भैया रिस्की है और GMP कम हो रहा है तो हम बोल देंगे कि भैया हम यूपीआई मैंडेट ही नहीं भरेंगे। अगर आप पैसे ही नहीं भेजेंगे उन्हें तो आपको यहाँ पे एप्लीकेशन का कुछ अलॉटमेंट मिलेगा ही नहीं। तो ये एक बहुत ही शानदार ट्रिक है, आप अप्लाई करके रखें, मैंडेट आप भरे बाद में। तो ये हमारी एक एक्सक्लूसिव ट्रिक थी जो हम लोग ने लोगों को बताई थी, काफ़ी टाइम से बताते आ रहे हैं। इसी तरह की अगर आप स्टॉक मार्केट की और ट्रिक्स जानना चाहते हैं और आई इरकॉन IRFC से और अपडेट जानना चाहते हैं, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए सभी IRFC के एप्लीकेंट्स के साथ जो इसमें अप्लाई करना चाह रहे हैं। ये वीडियो यहीं ख़त्म होता है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।